ये देखिए गाइस, एक और नाश्ता हम ले करके आए हैं आप लोगों के लिए, जो बड़े और छोटे सभी को पसंद आने वाला है। यम्मी टेस्टी राइस स्टिक। तो देखिए कितना यम्मी लग रहा है, कितना टेस्टी लग रहा है, तो बच्चे बड़े सभी को पसंद आने वाला है। ना ही ये मंचूरियन है ना ही ये कुछ और। तो चलिए देखते हैं यम्मी टेस्टी राइस स्टिक ये हमने कैसे बनाई है। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए गाइस, हमने फ्रेश टमाटर ले लिए हैं तीन, ठीक है। तो इनको अब हम करेंगे बॉयल्ड। तो कैसे बॉयल्ड करना है ये देखिए, एक इसमें हम प्लस का निशान लगाएंगे, या आप गुड़े का निशान कह दीजिए या प्लस का निशान कह दीजिए, जो भी आपको समझ में आए, इस तरह से हम निशान लगाएंगे। और गाइस ये रेसिपी बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी है, जो बच्चे बिल्कुल नहीं खाते वो एकदम उंगलियां चट कर जाएंगे और आपका ये नाश्ता बहुत पसंद आने वाला है। तो ये देखिए इस तरह से हमने बॉयल कर लिया था पानी, और इसमें बॉयल्ड में बॉयल्ड पानी में हम ये टमाटर ऐड कर देंगे और कर लेंगे इसको बॉयल। तो ये देख सकते हैं इस तरह से। तो ये देखिए गाइस, हमारे टमाटर लगभग लगभग दो मिनट हुआ है कुक हो चुके हैं। तो इनकी परत देख सकते हैं, छिलका ऊपर निकलने लगा है, तो इसका मतलब ये हमारे कुक हो चुके हैं। तो हम फ्लेम को कर देंगे बंद और टमाटर को निकाल कर अलग रख लेंगे साइड में। इस पानी को हमें फेंकना नहीं है। आगे देखिएगा कि इस पानी को हम कहाँ और कहाँ कैसे यूज़ करते हैं। तो ये देख सकते हैं हमने टमाटर के छिलके निकाल देने हैं और ये ले लेनी है पाँच से छः कलियाँ लहसुन की। इसको ठंडा होने देते हैं, ठंडा होने के बाद बताएंगे आपको कि इसका क्या करना है। तो ये देखिए गाइस, हमने ले लिया है एक कटोरी चावल का आटा, जो कि नॉर्मल घर में होता है सबके। अगर नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप राइस को पोंछ लीजिए या धुल लीजिए और फिर सुखा लीजिए। सुखा करके ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लीजिए और बारीक चलनी से छान दीजिए, बन जाएगा आटा। तो ये देखिए इसमें हमने नमक टेस्ट के अनुसार मिला लिया है। और ये देखिए बहुत ज़्यादा गर्म पानी है, हाथ मत लगा, मतलब हाथ नहीं लगाना है, इतना एकदम खौलता हुआ बॉयल्ड पानी है। तो इसे देखिए स्पून से हम मिक्स से मिक्स मिक्स करेंगे और एक डो लगाएंगे, नॉर्मल, ना ज़्यादा सख्त ना ज़्यादा लूज़। तो इसी तरह से थोड़ा थोड़ा पानी करते हुए हम ऐड करेंगे। देखिए ये हमने ले लिया था एक कटोरी आटा, तो लगभग लगभग ये इसमें हाफ कटोरी पानी लग जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से हमने कर लिया है मिक्स। तो इसको अब हम हाथ से मथलेंगे, मगर याद रहे गुनगुना ही मसलना है, मतलब ठंडा नहीं करना है, अभी भी गर्म है, देखिए हाथ में लग रहा है। तो इसको हमें अच्छे से डो लगा लेना है। तो ये देखिए डो लग गया है, ना ज़्यादा सख्त है ना ज़्यादा नरम है। तो इसमें अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे, जो भी ऑयल खाते हो आप उसको लगा करके इसको हम अच्छे से रख देंगे सेट होने के लिए पाँच मिनट के लिए गाइस। मगर इतना देर नहीं रखना है कि ये एकदम ठंडा हो जाए या ड्राई हो जाए। तो इसको हम ढक करके रख देंगे और फिर देख लेते हैं। देखिए इसी बीच में हमने रख दिया है अपना, बना लेना है पेस्ट। तो ये देखिए हम इसका बना लेंगे अपना, ग्राइंड कर लेंगे इसको।
ये देखिए गाइस, इसमें हम डाल रहे हैं दो स्पून टमाटर केचप। आपको जो भी केचप अच्छा लगता है, red chilli chilli red chilli sauce, वो भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए दो स्पून के करीब विनेगर, वाइट विनेगर, तो ये भी इसमें ऐड करेंगे मिक्स करते हुए। देखिए उसी कटोरी में डाल दिया था क्योंकि इसमें टमाटर केचप लगा हुआ था, इसीलिए ये हमने डाल दिया है सोया सॉस एक स्पून। एक स्पून से ज़्यादा सोया सॉस नहीं डालना है वरना थोड़ा सा कड़वा टेस्ट आएगा, इस वजह से एक ही स्पून ऐड करना है। तो ये देखिए अब कुछ फ्लेवरफुल चीज़ें, सूखे मसाले यानी लाल मिर्ची पाउडर, आप तीखा जितना पसंद करते हैं उस हिसाब से बनाएं। ये हमने डाल दिया एक स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर क्योंकि इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और ये हमने डाल दी हींग। अब इसे हमें ग्राइंड कर लेना है अच्छे से। तो ये देखिए ग्राइंड हो चुका है हमारा अच्छे से पेस्ट। तो चलिए इसको भी साइड में रखते हैं। और देखिए एक साइड में हमने कढ़ाई में रख दिया है पानी बॉयल्ड होने के लिए, और इस पर हमने चकले पर लगा लिया है अपना ऑयल। तो हमारा आटा सेट हो चुका है। तो देखिए एक आटे के उतने आटे के हम इसे करेंगे चार भाग। तो ये देख सकते हैं आराम से, क्योंकि चकला हमारा छोटा है इसीलिए हम कर लेंगे चार भाग। ये देखिए इस तरह से तीन इसके हो गए और जो दूसरा डो रखा है उसमें भी तीन बन जाएंगे। तो ये देखिए इस हिसाब से हमें स्टिक्स बनानी है। इसी तरह से हमें इसकी पतली पतली स्टिक बना लेनी है, देख सकते हैं। अब ये देखिए हम साइड का निकाल के हटा देंगे थोड़ा सा और कट करेंगे। एक इंच के करीब का लंबा टुकड़ा कट करेंगे इस तरह से, और इसी तरह से हम सारे के सारे बना करके स्टिक्स रख लेंगे। तो ये देख सकते हैं इसी तरह से हम सारे बना करके रखेंगे और ये साइड पे हटा देंगे। और इसी तरह से देखिए सारे बन के तैयार है हमारे राइस स्टिक। तो ये देखिए पानी में अच्छा सा बॉयल आने लगा है। एक बात गाइस याद रखें, इसमें देखिए हमने दो स्पून के करीब ऑयल डाल दिया है जिससे कि ये स्टिक्स चिपके नहीं आपस में, अच्छे से बॉयल्ड हो जाएं। तो ये देखिए अच्छे से इसमें ऐसे करके डाल देंगे हम। और गाइस याद रखें कि जब हम अपने चावल की स्टिक्स इसमें ऐड करें तो पानी में अच्छा खासा बॉयल्ड होना चाहिए, पानी ठंडे पानी में नहीं डालना है और बॉयल्ड पानी होते रहना चाहिए। तो देखिए इसी तरह से ये देखिए अभी भी पानी को इसको ढक दिया है, ढककर पका रहे हैं तो अच्छे से बॉयल हो रहा है पानी हमारा। इस तरह से हल्के हाथों से एक बार स्टर कर देंगे और बीच-बीच में इसको स्टर करते हुए 10 मिनट करीब पका लेंगे हम। देखिए अगर हमारे ढकने से ऐसे झाग बन रहा है हमारे कढ़ाई में तो इसको थोड़ा सा हटा दीजिए, झाग बैठ जाएगा, फिर हम ढक लेंगे। तो बस ये ध्यान रखना है। और गाइस इसका फ्लेम ऊपर नीचे भी किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं कि नहीं हाई फ्लेम पर ही करना है। जैसे अगर हमारा बॉयल्ड हो रहा है, ज़्यादा नहीं संभल रहा है तो इसको हम फ्लेम को धीमा भी कर सकते हैं। देखिए दस मिनट हो चुके हैं और हमारा अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे स्ट्रेनर से, इस तरह से देख सकते हैं। इसको निकाल कर अलग रखेंगे थाली में या किसी बर्तन में, जिससे कि ये ठंडा हो जाए। तो ये देखिए हमने इस तरह से रख दिया है।
अब इसे हम ठंडा कर लेंगे इस तरह से निकालते हुए, जिससे इसका पानी भी हट जाए और ये ठंडा भी हो जाए। तो ये देखिए इस तरह से निकाल लेंगे। अब गाइस इसमें हम थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे जिससे कि ये आपस में स्टिक्स चिपके नहीं, ठीक है। थोड़ा थोड़ा सा लगा देंगे ऑयल इस तरह से करते हुए हाथ से अच्छे से। और अब हम बनाएंगे अपनी इसकी, इसके सॉस। तो चलिए बनाते हैं। ये हमने रख दिया पैन, पैन में हमने डाल दिया है दो स्पून ऑयल। देखिए ये उन लोगों के लिए भी अच्छा है जो ऑयल वगैरह कम खाते हैं, उनके लिए भी अच्छा है। तो ये देखिए हमने गाइस इसमें डाल दिया ज़ीरा। जीरा की जगह पर आप कल, कलौंजी भी डाल ऐड कर सकते हैं, अजवाइन भी ऐड कर सकते हैं। तो हमने ज़ीरा ऐड किया है क्योंकि इसमें है गर्मी, इस वजह से अजवाइन वगैरह नहीं ऐड करी है। और आपने जो सॉसेस पीस कर रखे थे ग्राइंड करके वो भी इसमें हम डाल देंगे और इसको धीमी फ्लेम पर हम कुक कर लेंगे अच्छे से। तो देखिए इसमें हम डाल देंगे नमक, लेकिन नमक याद रहे कि हमने वो सोया सॉस वगैरह डाला है तो उसमें भी नमक होता है, और हमने जो राइस स्टिक बनाई है उसमें भी नमक होता है। तो ये देखिए अब हम डाल रहे हैं ऑर्गेनो, तो एक स्पून के करीब हम ऑर्गेनो डाल देंगे। आपके पास हरी धनिया हो वो भी ऐड कर सकते हैं, मिक्स हर्ब भी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए इसको डालकर हम कुक कर लेंगे अच्छे से। गाइस ये टेस्टी तो इतना है ना कि बच्चे बिल्कुल नहीं छोड़ने वाले, हमारे बच्चों को तो ये बहुत पसंद आया है। ये देखिए इस तरह से, तो इसको ये देखिए हमारा कुक हो चुका है अच्छे से। तो क्या करना है हमें, अब इसमें हम अपनी स्टिक्स ऐड करेंगे। तो ये देखिए स्टिक्स हम अपनी ऐड कर रहे हैं अच्छे से। तो सारी की सारी स्टिक्स इसमें ऐड कर देंगे और मिक्स कर लेंगे इस तरह से। तो देखिए मिक्स करने पे थोड़ा सा ड्राई ड्राई लग रहा है, तो इसमें हम क्या करेंगे आगे देखिए इस तरह से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। और ये हमारा लग रहा है कुछ ड्राई, तो आगे देखिएगा, ये देखिएगा जो हमने जिस जिस पानी में हमने टमाटर उबाल के रखे थे, बॉयल करके रखे थे, उसी पानी को हम ले लेंगे पाँच से छः स्पून और अपनी इस स्टिक वाली ग्रेवी में ऐड करेंगे, मतलब चावल स्टिक में इसको ऐड कर लेंगे। और ये देखिए थोड़ा सा ग्रेवी वाला हो गया है, तो इसको हम थोड़ा सा कुक करेंगे, जिससे कि इतना ग्रेवी वाला हमको नहीं चाहिए। आप लोगों को अगर इतना ग्रेवी वाला चाहिए तो आप इसी तरह से रख सकते हैं। एक चीज़ और याद रखिए, अगर टमाटर वाला पानी आप नहीं लेना चाहते हैं, बॉयल टमाटर वाला, तो आप साधारण बॉयल टमाटर, साधारण पानी ले सकते हैं, मगर वो बॉयल किया हो। तो देखिए हम पास से दिखा रहे हैं, इसका कलर टेक्सचर कितना प्यारा आ रहा था। और ये देखिए सर्व कर रहे हैं अपना चावल स्टिक, कितने यम्मी कितने टेस्टी लग रहे हैं। इस नाश्ते को अगर आप बना देंगे ना तो अगर मेहमान भी आएंगे ना तो वो भी खुश हो जाएंगे, इतना टेस्टी नाश्ता हमारा लगता है। तो इसके ऊपर से हम डाल देंगे पिज़्ज़ा सीजनिंग।
ये देखिए तो कितना लुकिंग में कितना अच्छा लग रहा है। तो आज की हमारी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो please like, subscribe and share और अपने कमेंट ज़रूर हमें बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। प्लीज़ आप लोगों को मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय।